नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta ugc net विषय हिंदी की हमारी तैयारियां चली हैं। इसके अंतर्गत हम अपना छठवां यूनिट हिंदी उपन्यास कर रहे हैं और इसमें हमने अपने तीन उपन्यास धरती धन अपना, मैला आंचल और राग दरबारी को कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने अभी तक हमारी वो वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें भी देख सकते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे मुंशी प्रेमचंद जी के बारे में और इनका जो उपन्यास हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है गोदान, उसके बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। दोस्तों, जो प्रेमचंद हैं इनके बारे में हर एक परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं और अगर इनके जीवन से संबंधित बात की जाए तो इनका जो मूल नाम है देखिए वो है धनपत राय और प्रेमचंद नाम इनको बाद में दिया गया था, है ना। ये जो उपन्यास सम्राट, कथा सम्राट, कलम का सिपाही, कलम का मजदूर और भारत का मैक्सिम गोर्की इत्यादि नामों से भी जाने जाते हैं। तो ये अन्य नाम है प्रेमचंद जी के। कई बार एग्जाम में इनके अन्य नामों से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। हालांकि Nta ugc net के एग्जाम में इस तरीके का प्रश्न पूछने की संभावना कम रहती है, लेकिन इसके अलावा अगर कोई और अन्य परीक्षा की हम तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पर हमें इस तरीके से हो सकता है पूछ लिया जाए। तो प्रेमचंद का थोड़ा सा संक्षिप्त परिचय देख लेते हैं कि इनका जन्म वाराणसी के लमहीन गांव में 1880 में हुआ था और असली नाम इनका धनपत राय, जो मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि 8 वर्ष की आयु में ही इनकी माता का देहांत हो गया और जैसे ही 14 में पहुंचे तो इनके पिता का भी निधन हो गया। और इन इन्होंने अपने ही बलबूते पर पढ़ाई की और बीए किया और 1901 से ही इन्होंने लिखना शुरू कर दिया था और इन्होंने 1907 में कहानियाँ लिखना भी प्रारंभ कर दी थी। और उर्दू में ये नवाब नाय नवाब राय नाम से लिखते थे और 1910 में इनकी जो एक कहानी संग्रह था सोजे वतन, उसको अंग्रेज सरकार ने जब्त कर लिया था और उसके बाद प्रेमचंद के नाम से ये लिखने लगे, ठीक है। और इन्होंने सरकारी नौकरी भी इन्होंने की, उसके बाद फिर सत्याग्रह से प्रभावित होकर नौकरी छोड़ भी दी और सरस्वती प्रेस की स्थापना की और 1930 में इन्होंने हंस का प्रकाशन किया और 8 अक्टूबर 1936 को इनका स्वर्गवास हो गया। तो ये जो इनका थोड़ा सा संक्षिप्त परिचय है, ये आपको जो इनका उपन्यास है गोदान उससे पूर्व भी मिल जाएगा। तो ये था इनका थोड़ा सा संक्षिप्त परिचय। अब हम इनके जो साहित्यिक परिचय के बारे में जान लेते हैं कि प्रेमचंद का साहित्यिक जीवन किस प्रकार से रहा है। तो दोस्तों यहाँ से बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें हैं अब शुरू हो जाती हैं प्रेमचंद जी के बारे में, क्योंकि प्रेमचंद हिंदी साहित्य जगत में अपना विशेष स्थान लिए हुए हैं। और जो हम उपन्यास की बात कर रहे हैं तो उपन्यासों को हम देखते हैं कि तीन जो कालों में विभाजित किया गया है, तीन भागों में, तो ये प्रेमचंद के ही इर्द गिर्द हैं। देखिए, प्रेमचंद पूर्व, प्रेमचंदोत्तर या प्रेमचंद युगीन, ये तीन जो युग माने जाते हैं तो किसी व्यक्ति विशेष के नाम से ही देखिए। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो प्रेमचंद है वो हिंदी साहित्य जगत में और उपन्यास संसार में अपना एक अलग रुतबा और एक अलग पहचान रखते हैं, ठीक है। तो इनके साहित्यिक परिचय के बारे में जान लेते हैं कि प्रेमचंद जो है वो साहित्य इन्होंने लिखना 1901 से प्रारंभ कर दिया था, ठीक है। आरंभ में ये नवाब राय नाम से उर्दू में लिखते थे।
और प्रथम उर्दू उपन्यास इनका असरार मआविद है, ठीक है। लेकिन इसका जो हिंदी रूपांतरण है देखिए वो है देवस्थान रहस्य। और ये प्रथम जो इनका उपन्यास असरार मुआविद है इसको इन्होंने 1903 से लिखना प्रारंभ कर दिया था और 1905 में ये मुकम्मल हुआ और 1905 में इसका हिंदी रूपांतरण भी इन्होंने देवस्थान रहस्य नाम से किया, ठीक है। इनका जो प्रथम कहानी संग्रह है देखिए वह है सोजे वतन, और ये इन्होंने 1908 में प्रकाशित किया। जबकि 1910 में क्या हुआ कि देशभक्ति की भावना से ओतप्रोत होने के कारण अंग्रेज सरकार ने इसे प्रतिबंधित कर दिया, इसके ऊपर बैन लगा दिया गया, है ना। और नवाब राय को भविष्य में लिखने की, भविष्य में लेखन न करने की चेतावनी दी। तो देखिए इसमें ज़्यादा देशभक्ति की बात इन्होंने कही थी और इसके चलते अंग्रेज सरकार उससे क्या थी, उनको दिक्कत परेशानी थी उससे, और उन्होंने उसको क्या कर दिया, बैन कर दिया। और प्रेमचंद को जो नवाब राय नाम से वो लिखते थे, नवाब राय को भी भविष्य में लिखने की, न लिखने की चेतावनी उन्होंने दे डाली। तो जब इनको लेखन न करने की चेतावनी मिली, उसके बाद क्या हुआ कि जो उर्दू लेखक दयानारायण निगम हैं, उन्होंने उन्हें प्रेमचंद नाम दे दिया और इसी नाम से उन्हें साहित्यिक रचना करने के लिए कहा। क्लियर है? तो किसने दिया है उनको ये नाम? दयानारायण निगम ने, जो उर्दू के लेखक थे, उन्होंने प्रेमचंद नाम इनको बाद में दिया। तो ये था इनके बारे में थोड़ा सा संक्षिप्त परिचय, जो साहित्यिक परिचय। और देख लेते हैं इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी कि प्रेमचंद नाम से प्रथम कहानी बड़े घर की बेटी 1910 में ज़माना पत्रिका के दिसंबर के अंक में प्रकाशित हुई। तो देखिए प्रेमचंद के नाम से इनकी जो पहली कहानी है वो कौन सी थी? बड़े घर की बेटी, और ये 1910 में ज़माना पत्रिका के दिसंबर के अंक में प्रकाशित हुई थी, है ना। प्रथम प्रौढ़ हिंदी उपन्यास सेवा सदन बाजारे हुस्न। तो जो सेवा सदन है उसका जो उर्दू मूल रूप है देखिए वो क्या है, बाजारे हुस्न, और ये 1918 में लिखा गया था, ठीक है। हालांकि जो बाजारे हुस्न था वो 1917 में, और उपन्यास जब सेवा सदन बाद में इसका रूपांतरण हुआ वो 1918 में हुआ। क्लियर है? तो देखिए ये प्रथम प्रथम कृतियाँ ही आ रही हैं। प्रथम इनका जो प्रौढ़ हिंदी उपन्यास सेवा सदन है, प्रथम इनकी कहानी जो है प्रेमचंद नाम से वो बड़े घर की बेटी है, और प्रथम इनका जो उपन्यास है असरारे मुआविद, जिसको देवस्थान रहस्य के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, तो वो 1905 में है। तो इनकी जो प्रथम कृतियों से हो सकता है प्रश्न किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है। तो अगली जो चीज़ है देखिए वो भी प्रथम से ही है कि मूल रूप से हिंदी में लिखा इनका प्रथम उपन्यास, तो वो कौन सा था? कायाकल्प, और ये इन्होंने 1926 में लिखा। 1926 से पहले जितने भी ये उपन्यासों को लिख रहे थे, ठीक है, वो उपन्यास कैसे हैं कि इन्होंने पहले उसको उर्दू में लिखा और बाद में उसका रूपांतरण हिंदी में किया। लेकिन 1926 में जब इन्होंने कायाकल्प लिखा तो इन्होंने डायरेक्टली उसको किस में लिखा था? हिंदी भाषा में ही लिखा। तो मूल रूप से हिंदी में लिखा इनका जो पहला उपन्यास है वो कौन सा है? कायाकल्प है। क्लियर है? तो इनके जो अन्य उपन्यास हैं देखिए वो अन्य जैसे उर्दू भाषा से ट्रांसलेट होकर हिंदी में आए हैं और कई बार एग्जाम में प्रश्न इस तरीके से ही पूछ लिया जाता है कि जो इनका एक आधे उपन्यास का नाम दे दिया जाता है कि इसका मूल रूप क्या है या उर्दू में किस नाम से इसको लिखा गया था। तो इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। आगे हम उसको विस्तार से देखेंगे कि किस उपन्यास के लिए क्या उर्दू नाम इनका था। ठीक है, आगे है कि बंगला कथाकार शरत चंद्र चट्टोपाध्याय ने इन्हें उपन्यास सम्राट नाम दिया। हम सब जानते हैं कि जो मुंशी प्रेमचंद है उन्हें उपन्यास सम्राट, कथा सम्राट, कहानी सम्राट, जो हमने पहले भी पढ़ लिया है ना, कि उस उन नामों से जाना जाता है। तो देखिए उपन्यास सम्राट इनको जो नाम दिया था वो दिया था बंगला जो कथाकार शरत चंद्र चट्टोपाध्याय थे उन्होंने। क्लियर है। आगे है 1930 में बनारस से अपना मासिक पत्र हंस का प्रकाशन शुरू किया और 1932 में साप्ताहिक पत्र जागरण का प्रकाशन भी किया। तो दो चीज़ें हैं देखिए, 1930 में इन्होंने हंस का प्रकाशन किया और फिर 1932 में जो साप्ताहिक थी पत्र उनका जागरण, उसका भी इन्होंने आरंभ किया। ठीक है, तो हंस से कई बार प्रश्न पूछ लिया जाता था कि हंस पत्रिका जो मासिक पत्रिका थी उसका प्रकाशन प्रेमचंद ने कब किया था, 1930 में। क्लियर है। आगे है कि 1936 में अखिल भारतीय प्रगतिशील लेखक संघ के अध्यक्ष व 8 अक्टूबर 1936 को लंबी बीमारी के बाद निधन। तो देखिए 1936 में ये प्रगतिशील लेखक संघ के अध्यक्ष बने और उसी वर्ष 1936 में ही 8 अक्टूबर को इनको इनकी लंबी बीमारी के बाद मृत्यु हो गई। तो ये रहा प्रेमचंद का पूरा का पूरा साहित्यिक परिचय, साहित्यिक जीवन उनका, है ना। और इनकी जो कहानियाँ देखिए वो मरने के पश्चात ही उनकी जो कहानियाँ हैं मानसरोवर के 8 खंडों में प्रकाशित हुई हैं। तो ये था प्रेमचंद के साहित्यिक जीवन के बारे में थोड़ी सी जानकारी। आइए अब हम देख लेते हैं इनके जो उपन्यास हैं, देखिए उनको कालक्रम अनुसार रखते हैं, क्योंकि हम देखते हैं कि यूजीसी के एग्जाम में कई बार प्रेमचंद के उपन्यासों को कालक्रम अनुसार पूछा जाता है। तो एक बार फिर से हम इनको देख लेते हैं कि सबसे पहले इन्होंने देवस्थान रहस्य लिखा, जिसको असरार माविद के नाम से भी जाना जाता है। प्रेमा 1907 में लिखा और आगे है सेवा सदन, ये 1918 में आया। ठीक है, वरदान 1921, प्रेमाश्रम 1922, रंगभूमि 1925, कायाकल्प 1926, निर्मला 1927, गबन 1931, कर्मभूमि इनका जो उपन्यास है वो 1933 में और गोदान 1936, मंगलसूत्र जो इनका अधूरा उपन्यास है 1948, और इस मंगलसूत्र को जो पूरा किसने किया था, ये किया था इनके बेटे अमृत राय ने। तो ये हैं इनके प्रमुख जो उपन्यास हैं, 11-12 इन्होंने उपन्यास लिखे हैं। चलिए इनमें हम देख लेते हैं कि किस उपन्यास में कौन सी चीज़ है। सबसे पहले देवस्थान रहस्य देख लेते हैं, जिसको असरार माविद के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका प्रकाशन वर्ष हमने देख लिया कि 1905 में हुआ है। ठीक है, इसमें जो चीज़ वर्णित है देखिए, मंदिरों और तीर्थ स्थानों में फैले भ्रष्टाचार और पाखंड की इसमें क्या की गई, इन्होंने आलोचना की है। तो देखिए इसको याद रखने का तरीका क्या है कि देवता है तो वो कहाँ पर रहते हैं, मंदिरों में रहते हैं। तो इस तरीके से हम इसको याद रख सकते हैं कि देवस्थान रहस्य में इन्होंने क्या किया है कि जो तीर्थ स्थानों में भ्रष्टाचार है, पाखंड है, उसकी इन्होंने क्या की है, आलोचना की है। जो प्रेमा है इसमें इन्होंने हिंदुओं में विधवा विवाह की समस्या का चित्रण किया है। तो प्रेमा में विधवा विवाह का वर्णन मिलता है। सेवा सदन है तो ये वैश्या जीवन से संबंध रखने वाला क्या है, इनका उपन्यास है। तो सेवा सदन को अन्य किस नाम से जाना जाता है, वो जाना जाता है बाजार हुस्न, मतलब हुस्न का बाजार का मतलब क्या है कि वैश्याओं का बाजार है ना। तो इसको इस तरीके से याद रखना है, सेवा सदन मतलब बाजार हुस्न 1918 में, ठीक है। आगे आता है इनका उपन्यास 1921 में लिखा हुआ वरदान। तो इसमें प्रेम एवं विवाह की समस्या का चित्रण देखने को मिलता है, प्रेम और विवाह का, किसमें, वरदान में। प्रेमाश्रम, तो प्रेमाश्रम इनका 1922 में लिखा गया उपन्यास है, ठीक है। तो प्रेमाश्रम में देखिए कौन सी चीज़ है कि औपनिवेशिक शासन में जमींदार एवं किसानों के संबंध का चित्रण। तो इससे पहले हम जगदीश चंद्र माथुर के बारे में पढ़ रहे, सॉरी जगदीश चंद्र के बारे में पढ़ रहे थे। वहाँ पर हमने क्या पढ़ा कि उन्होंने भी अपने केंद्र में किसको रखा है, किसानों, मजदूरों, दलितों, जो शोषित वर्ग है, जो महिलाएं हैं, उनको उन्होंने अपने उपन्यासों का केंद्र बनाया है। तो ठीक वैसे ही इन्होंने भी, प्रेमचंद ने भी, आप देख रहे होंगे कि किस तरीके से इन्होंने भी ठीक वैसे ही लोगों को अपने उपन्यासों में डालने की कोशिश की है, क्योंकि हमने पीछे वाली अपनी क्लासेस में पढ़ा था कि जो जगदीश चंद्र हैं वो इन्हीं की जो है प्रगतिवादी परंपरा के उत्तराधिकारी माने जाते हैं। आगे है इनका जो उपन्यास है वो है रंगभूमि, इसको इन्होंने 1925 में लिखा था। तो रंगभूमि से प्रश्न पूछा गया था एग्जाम में, तो इसका जो उर्दू नाम है वो है चौगाने हस्ती, ठीक है। मूल जो उर्दू उपन्यास है वो है चौगाने हस्ती, इसलिए इसको नाम दिया आगे रंगभूमि। तो इसमें जो वर्णन है देखिए, औद्योगिकरण के दोष, पूंजीवाद के शोषण की नीति है ना, वगैरह वगैरह जो भी चीज़ें हैं ये इसमें हैं आपके रंगभूमि में। अगला जो इनका महत्वपूर्ण उपन्यास है 1926 में लिखा हुआ कायाकल्प, ये मैंने आपको पहले भी बता दिया कि ये हिंदी में जो है इनका क्या है, मूल रूप से लिखा हुआ पहला उपन्यास है, 1926 में लिखा गया था। तो इसमें पुनर्जन्म की धारणा पर समाज सेवा और राजा के अत्याचार, विलास एवं सच्चे प्रेम का चित्रण इसमें देखने को मिलता है कायाकल्प में। अगला उपन्यास आया इनका 1927 में, जिसका नाम है निर्मला। तो निर्मला से भी बहुत बार एग्जाम में प्रश्न पूछ लिया जाता है कि दहेज एवं अनमेल विवाह की जो समस्या है वो किस उपन्यास में इनके, वो है निर्मला में। फिर आता है गबन, जिसमें आभूषण प्रियता जो स्त्रियों की होती है उसके ऊपर इन्होंने बात की हुई है, और साथ ही साथ मध्यवर्गीय जीवन की असंगति का यथार्थ और मनोवैज्ञानिक चित्रण उसमें देखने को मिलता है, ठीक है। फिर आता है कर्मभूमि। कर्मभूमि में इन्होंने दलितों की जो है जीवन पर बात की है, हरिजनों के जीवन पर बात की है, जाति व्यवस्था की इन्होंने उसमें बात की कही है कर्मभूमि में, ठीक है। और अगला उपन्यास गोदान जो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है, ये कृषक जीवन की त्रासदी इसको कहा जाता है, या महागाथा एवं ऋण की समस्या का अंकन, ये सारी चीज़ें मतलब किसान के जीवन में जिस तरीके की कठिनाइयाँ, जिस तरीके की दिक्कतें आती हैं वो सब हम देखेंगे गोदान में। और ये इनका इसका प्रकाशन हुआ है 1936 में, जबकि मंगलसूत्र इनका उपन्यास है वो अधूरा उपन्यास है। क्लियर है? तो ये थे इनके उपन्यासों के बारे में संक्षिप्त जानकारी। कई बार इनके इस तरीके से प्रश्न पूछ लिया जाता है कि किस उपन्यास में कौन सी चीज़ वर्णित है, तो हमें वो याद होनी चाहिए। इसका साथ ही साथ हमें इसका प्रकाशन वर्ष भी याद होना चाहिए।
ठीक है, तो प्रेमचंद जो हैं वो कैसे हैं, देखिए आदर्शोन्मुख यथार्थवादी उपन्यास लेखन परंपरा का उनको प्रवर्तक माना जाता है। तो आदर्शोन्मुख यथार्थवादी मतलब पहले आदर्शवाद था इनके उपन्यासों में, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे इनकी साहित्यिक रचनाएं बढ़ती गईं और साहित्यिक जीवन इनका आगे की ओर बढ़ता गया तो वैसे वैसे ये यथार्थवाद की ओर झुकाव इनका होता गया। तो इसलिए इनको कहा जाता है आदर्शोन्मुख यथार्थवादी उपन्यास उपन्यासकार। क्लियर है? तो ये थे प्रेमचंद के प्रमुख उपन्यास। अब हम देख लेते हैं कि इनके उर्दू में लिखे हुए उपन्यासों का जो हिंदी रूपांतरण किस तरीके से है। तो देखिए सबसे पहले असरार मुआविद, देवस्थान रहस्य, हम पहले से पढ़ रहे हैं। हम खुरमा व हम सवाब, तो ये प्रेमा या फिर दो सखियों का विवाह। तो देखिए 1906 में इसमें किसमें था, ये उर्दू में था, है ना, हम खुरमा व हम सवाब। लेकिन 1907 में प्रेमा या फिर दो सखियों का विवाह नाम से इसको हिंदी रूपांतरित किया गया। किशना 1907 में और गबन तो 1931 में इसको गबन नाम दे दिया गया। फिर है जलवा जलवाए इसार, तो ये है वरदान 1921 में। ठीक है, बाजार हुस्न सेवा सदन, ये मैंने पहले भी बात कर ली 1918 में। गोशाए आफियत प्रेमाश्रय 1922, जबकि चौगान हस्ती रंगभूमि के नाम से 1925 में प्रकाशित हुआ। तो ये थे इनके उर्दू के लिखे हुए उपन्यास और उनका हिंदी रूपांतरण। अब हम देख लेते हैं जो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है गोदान। तो देखिए गोदान मैंने पहले भी बात कर ली कि इसका प्रकाशन वर्ष 1936 में हुआ है और किसान जीवन की महागाथा एवं ऋण की समस्या का इसमें क्या है, अंकन किया गया है। तो पहला प्रश्न यहीं से पूछे जाने की संभावना है कि किसान जीवन की महागाथा एवं ऋण की समस्या पर आधारित कौन सा उपन्यास है, गोदान है। प्रकाशन वर्ष 1936 में। आगे आती है इसकी समीक्षा के बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं कि इसके बारे में देख लेते हैं कि क्या है गोदान उपन्यास में। तो गाय की लालसा को केंद्र में रखकर होरी और धनिया नाम के कृषि दंपति, तो देखिए होरी और धनिया क्या हैं, इसके प्रमुख पात्र हैं, ठीक है, जो किसान है वो कृषि दंपति के जीवन के माध्यम से समस्त भारतीय किसानों को चित्रित करने का प्रयास किया गया है। मतलब जो पहले हम जगदीश चंद्र का धरती धन न अपना पढ़ रहे थे, वहाँ पर हम क्या पढ़ रहे थे, जो काली और जो ज्ञानों थी उनके बारे में, हम जो दलितों के बारे में पढ़ रहे थे वहाँ पर वो केंद्र में थे। लेकिन इस वाले उपन्यास में जो प्रेमचंद का उपन्यास है, देखिए यहाँ पर कौन है केंद्र में, होरी और धनिया हैं जो कृषक हैं, किसान हैं, और उनके माध्यम से इन्होंने क्या किया है कि जितने भी हमारे भारतीय किसान हैं उनको चित्रित करने का प्रयास किया है कि किस तरीके से किसानों को अपनी निजी ज़िंदगी में अनेकों कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, है ना। फिर आता है कि गाय की लालसा में होरी द्वारा प्रारंभ किए गए प्रयासों से आरंभ होकर यह कहानी अनेक सामाजिक कुरीतियों पर कुठाराघात करती हुई आगे बढ़ती है। जो होरी है उसे क्या है कि अपने एक गाय, जो गोदान जिसका नाम भी है कि गाय का वो दान करना चाहता है, पालना चाहता है, उसकी सेवा करना चाहता है, ठीक है, लेकिन ये उसकी लालसा जो है प्रारंभ लालसा उसको होती है गाय की, लेकिन वो उस अपनी इच्छा को अपने मर, मर मरने तक के समय तक जो है पूरा नहीं कर पाता है। उसे अनेकों कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है गाय की लालसा के लिए, है ना। और अनेक सामाजिक कुरीतियों पर कुठाराघात करती हुई जो ये कहानी है, मतलब इसमें बहुत सारी दिक्कतें, बहुत सारी परेशानियां बीच में आती हैं, चाहे वो होरी हो या फिर या यूँ कहें कि अन्य भारतीय कृषकों को भी उन कठिनाइयों का सामना आए दिन करना पड़ता है। ठीक है, गोदान जो है वो ज़मींदार और स्थानीय साहूकारों के हाथों गरीब किसानों का शोषण और उनके अत्याचार की सजीव व्याख्या है। तो देखिए यहाँ पर यहाँ से एक चीज़ और थोड़ी सी इलेबोरेट होके आती है कि जो ये गोदान है इसमें क्या है, ज़मींदारों और स्थानीय साहूकारों के हाथों, मतलब जो साहूकार और ज़मींदार हैं वो क्या करते हैं, गरीबों का शोषण करते हैं, उनका अत्याचार करते हैं। तो गोदान भी क्या है, वो वैसी ही एक कहानी है इसकी व्याख्या करने वाली, जो शोषणकारियों की दमनकारी नीतियों की जो व्याख्या करता है ये कौन सा, गोदान उपन्यास। क्लियर है। फिर आता है कि इसमें इस गोदान महाकाव्य को किसान जीवन की समस्याओं, दुखों और त्रासदियों पर लिखा गया महाकाव्य कहा जा सकता है। तो गोदान को क्या कहा जा जाता है, कुछ एक विद्वान इसको क्या कहते हैं कि ये एक तरीके से महाकाव्य है भी, है ना। किसान जीवन की समस्याओं, दुखों और त्रासदियों की जितनी भी उसके जीवन में घटनाएं घटती हैं उन सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए इसको कहा, क्या कहा गया है कि ये कृषक जीवन की क्या है, एक त्रासदी है, है ना, और महाकाव्य है इसको माना जा सकता है। इसमें देखिए क्या है, गांव में शहर के आपसी, गांव और शहर के आपसी द्वंद्व, भारतीय ग्रामीण जीवन के दुख, गांव के बदलते टूटते बिखरते यथार्थ तथा जमींदारी के जंजाल से आतंकित किसानों की पीड़ा का मार्मिक चित्रण हुआ है। तो दोस्तों जब आप इस उपन्यास के बारे में पढ़ेंगे और उम्मीद करूंगा कि आप सब लोगों ने इस उपन्यास को अच्छे से पढ़ा होगा। जब हम इस चीज़ को पढ़ पढ़ेंगे तभी हम हमें ज़्यादा समझ आएंगे। यहाँ पर सिर्फ एक मैंने महत्वपूर्ण जो अंश हैं या जो इस उपन्यास में घटनाएं घटी हैं उनको ही रखा है, और कभी आपको मौका मिले तो ज़रूर इस उपन्यास को पढ़िएगा। बहुत बेहतरीन उपन्यास प्रेमचंद जी का है। और Nta ugc net विषय हिंदी की जो तैयारियां कर रहे हैं विद्यार्थी, उन्होंने तो शायद इसको सबने पढ़ा ही होगा। और इसमें जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वही मैं आपको बता रहा हूँ कि इसमें जो गांव और शहर, जो दो नगरों की कहानी चलती है साथ साथ, उनमें एक तरीके से तादात्म्य बिठाया है मुंशी प्रेमचंद जी ने, और इन्हीं दोनों वर्गों का संघर्ष इसमें देखने को मिलता है कि किस तरीके से हमारे जो ग्रामीण परिवेश है वो किस तरीके का चित्रण वहाँ पर होता है, और जो शहरी व्यक्ति हैं वो ग्रामीणों के साथ, वो मजदूरों के साथ, वो किसानों के साथ किस तरीके का व्यवहार करते हैं। तो ये सब चीज़ों का मिश्रण किसमें है, इस उपन्यास में देखने को मिलता है। विस्तृत जानकारी के लिए आपको अपना उपन्यास ही पढ़ना पड़ेगा।
है ना, तभी हम जो है इसको अच्छे से इसको समझ पाएंगे। आगे है देखिए, उपन्यास का जो नायक है वो धीरोदात्त न होकर साधारण सा पात्र है। मतलब महाकाव्य की संज्ञा तो इसको दे दी गई, लेकिन महाकाव्य में क्या होता है कि उसका जो पात्र नायक होता है वो धीरोदात्त होता है, लेकिन इस उपन्यास का जो नायक है वो धीरोदात्त न होकर एक साधारण सा व्यक्ति है और साधारण किसानों का ही प्रतिनिधित्व करता है। तो कहने का मतलब ये है कि इसमें प्रेमचंद ने क्या किया हुआ है कि उसको वैसे ही प्रेजेंट किया है जैसे हमारे भारतीय किसान हैं, जो शोषण के खिलाफ आवाज़ उठाना नहीं जानते हैं, या यूं कहें कि उठाना नहीं चाहते हैं। उन्हें लगता है कि वो जिस तरीके का जीवन जी रहे हैं वो उनके किस में है, उनके कर्म में है। यहाँ पर प्रेमचंद जी का जो यथार्थवादी जो इनका रूप है वो देखने को हमें मिलता है। उसकी पीड़ा पाठकों के मन को उद्वेलित कर देती है। तो जब हम होरी के बारे में देखते हैं तो उसको अनेक कष्टों का सामना करना पड़ता है, ठीक है। उसका भाई जो है उसकी गाय को जहर देकर मार देता है जो उसने पहले लाई होती थी, ठीक है। उसको बहुत सारे कष्टों का सामना करना पड़ता है, कईयों का वो पैसा चुका चुकाना पड़ता है, उधारी उसको चुकानी पड़ती है। वो सब चीज़ें हम जब इस उपन्यास में देखते हैं तो ऐसा प्रतीत होता है कि उसके प्रति एक सहानुभूति सी हमें हमारे मन में आ जाती है। तो इसलिए उसमें बोलते हैं कि उसकी पीड़ा जो पाठकों के मन को किस क्या कर देती है, उद्वेलित कर देती है। जीवन में कष्ट, शोषण, पीड़ा और संत्रास उसे मर मर कर जीवन जीने को विवश करते हैं। मतलब वो इतना कष्ट सहता अपने अपनी लाइफ में कि उसको एक तरीके से मर मर के जीता है वो, है ना, विवश है वो। फिर भी उसकी जो गाय पाने की इच्छा है उसे जीवित रखती है। देखिए जो ये हमारे भारतीय समाज की एक तरीके से विडंबना है, इसको कहें कि हम अपने अंधविश्वासों और रूढ़ियों में इस तरीके से जकड़े होते हैं कि हमें वही चीज़ लगती है कि वही चीज़ ठीक है, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पर हम होरी में भी देखते हैं कि उसको गाय की इच्छा है कि वो Godan करेगा तभी उसको जो है क्या है एक तरीके से मुक्ति मिलेगी, ठीक है। तो वही इच्छा उसे जीवित रखे रखती है कि उसको गाय पालनी है, Godan करना है, और यह इच्छा वह मरकर भी पूरी नहीं कर पाता है। लास्ट में उसकी मृत्यु हो जाती है, फिर भी वो अपना Godan नहीं कर पाता है। तो ये है। आगे देख लेती हैं कि शोषण की परंपरा को होरी सिर्फ बर्दाश्त करता जाता है, उसे बदलता नहीं। उसका मानना है कि जिन तलवों के नीचे गर्दन दबी हो उनको सहलाने में ही कुशलता है। तो ये जो पंक्तियाँ इसने कही हैं होरी ने, वो कही हैं अपनी पत्नी जो उसकी थी धनिया, उसके पास वो कहता है कि हमारा जो काम क्या है कि अगर हमारी जो नीचे तलवों के नीचे अगर गर्दन दबी हो तो उन तलवों को हमें सहलाना ही चाहिए। तो ये मानते थे। मतलब यहाँ से इनका चरित्र जो है हमें देखने को मिलता है कि ये क्रांतिकारी स्वभाव के नहीं रहे हैं, मतलब ये परिस्थितियों के आदि हो गए थे, जिस तरह की परिस्थितियाँ वो वैसे ही बन जाते हैं, ठीक है। आगे है Godan किसानों का खून चूसने वाली महाजनी सभ्यता का क्रूर शोषण चक्र दिखाने वाली कथा है। तो जो ये महाजन है देखिए, है ना, सूदखोर हैं, उनको उस उस सभ्यता का ये क्रूर शोषण चक्र दिखाने वाली क्या है, कथा है Godan.
जिसमें एक किसान आजीवन संघर्ष करने के बावजूद गाय की इच्छा पूरी नहीं कर पाता। वो क्या करता है, होरी की पूरे के पूरा जीवन उसका संघर्ष में बीत जाता है, फिर भी वो गाय नहीं खरीद पाता है और ना ही गोदान कर पाता है। होरी जो है वो साहूकारों, अफसरों, महाजनों और पुरोहितों के चंगुल में फंसकर लाचारी का जीवन जीता है। तो वो बहुत ही लाचार सा हो जाता है जब अंत में, और इसी तरीके से उसकी मृत्यु भी हो जाती है। उसके चरित्र में विद्रोह और क्रांति की इच्छा न दिखाकर उसे आम भारतीय किसान दिखाया गया है, जो या तो लाचारी में जीने को विवश है या फिर आत्महत्या करने को। तो मतलब कि देखिए, उसका जो चरित्र है वो विद्रोह और क्रांति का नहीं है, जो मैंने पहले भी आपको बता दिया। और यहीं से प्रेमचंद का हमें क्या दिखाई आदर्शोन्मुख यथार्थवादी रूप देखने को मिलता है कि जो चीज़ जैसी है उसको उन्होंने वैसे ही प्रेजेंट किया है, उसमें आदर्शवाद लाने की उन्होंने कोशिश नहीं की है और न ही इसके जो अन्य पात्र हैं, जो शोषणकारी पात्र हैं, उनका हृदय परिवर्तन भी इसमें नहीं दिखाया गया है। तो ये इस तरीके से इस उपन्यास में क्या हो जाता है, इसका समापन हो जाता है। और संक्षेप में हम ये कह सकते हैं कि गोदान जो है किसानों और सेठ महाजनों के संघर्ष की कथा है और जिसमें किसान पराजित हो जाता है। तो देखिए दो वर्ग इसमें हैं, एक पूंजीपति वर्ग और दूसरा आपका कृषक वर्ग। तो इन दोनों वर्गों के बीच में एक तरीके से संघर्ष चलता रहता है और जिसमें क्या है, किसान पराजित होता जाता है। और परतंत्र भारत का यह संघर्ष स्वतंत्र भारत में भी वैसा ही। अगर हम उस समय की बात को देखें जब ये इससे पहले लिखा गया था, स्वतंत्रता से पहले का, बहुत पहले का उपन्यास है, और उसके बाद हम स्वतंत्रता के बाद भी देखते हैं कि आज भी स्थिति जस की तस बनी हुई है, ठीक है। और प्रश्न यही उठता है कि आज भी हर वर्ष पंद्रह हजार होरी ही आत्महत्या करने को क्यों मजबूर हैं, पूंजीपति क्यों नहीं। तो देखिए बहुत ही प्रासंगिक उपन्यास प्रेमचंद का ये उपन्यास है कि आज भी कहीं ना कहीं इन्होंने 1936 से पहले इस उपन्यास को लिख दिया था और आज भी स्थिति वही की वही है। हम देखते हैं कि हर वर्ष लगभग पंद्रह हज़ार के आसपास किसान आत्महत्या करते हैं, वो इसी के चलते, कर्ज के चलते ही, ठीक वैसे ही जैसे गोदान का होरी था, है ना। तो अपने आप में बहुत ही प्रासंगिक उपन्यास है। अगर कभी आपको मौका मिले तो इसको आप ज़रूर पढ़िए, जो गोदान उपन्यास है। और N T U G C NET वाले विद्यार्थियों के लिए तो बहुत महत्वपूर्ण है। यहाँ से हो सकता है इसके जो कथन हैं उनसे भी बहुत सारे प्रश्न बनते हैं कि किस पात्र का कौन सा कथन है। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं कथन वाली वीडियो भी आपके लिए लेके आई लेके आऊँ तो आप कमेंट सेक्शन में जाके मुझे बता सकते हैं। चलिए अब हम देख लेते हैं इसके जो प्रमुख पात्र हैं उनके बारे में। तो इसके जो पात्र हैं देखिए, होरी, जिसका जिक्र हम शुरुआत से लेकर के अंत तक देख रहे हैं, कर ही रहे हैं, ठीक है। जो किसानों का प्रतिनिधि है उसके कैरेक्टर्स में कौन-कौन सी विशेषताएं हैं वो हमने पीछे अपने इस उपन्यास में ही सारी लगभग कवर अप कर ली है। धनिया है जो होरी की पत्नी है और अपने अस्तित्व के प्रति सजग है वो, है ना, ग्रामीण महिला है। और गोबर जो होरी का, होरी और धनिया का बेटा है, उसकी पत्नी का नाम झूनिया है। और जो गोबर है वो अपने पिता की तरह ज़िंदगी नहीं जीता है, जी, नहीं जीना चाहता, मतलब वो एक विद्रोही स्वभाव का है, लेकिन उसका पिता जो है परिस्थितियों के वश ढल जाता है। सोना जो है, सोना और रूपा ये गोबर की दो बहनें हैं, मिस्टर खन्ना है इसमें और गोविंदी है।
है ना। और राय साहब जो सामंती प्रवृत्ति का व्यक्ति है, अमरपाल सिंह इनका पूरा नाम है। लेकिन कब होरी, देखिए जो होरी पात्र है इनका पूरा नाम है होरी राम। हो सकता है कि बार इस तरीके से पूछ लिया जाए तो इस तरीके से भी इसको याद रखना है, होरी, होरी राम, राय साहब इनका नाम है अमरपाल सिंह, ठीक है। फिर आता है मिस्टर मेहता, ये तो ये शहरी जो पात्र हैं वो हैं। फिर है मालती, मातादीन, अफसर, पटवारी इत्यादि, तो ये अन्य पात्र हैं इसमें, दाता दीन भी है, है ना। तो इस तरीके से ये जो बहुत सारे इसमें पात्र हमें देखने को मिलते हैं। पात्रों से भी एक आधा प्रश्न पूछ लिया जाता है कि कौन सा पात्र किस उपन्यास का है, कई बार मिलान के लिए आ जाता है, कई बार डायरेक्टली प्रश्न पूछ लेते हैं। तो इसके जितने भी पात्र हैं इनके बारे में हमें पता होना चाहिए, उनके नाम खासकर। और इनके जो कथन है वो मैंने आपको पहले भी बता दिया कि अगर आपको कथन से रिलेटेड कोई वीडियो चाहिए होगी तो उसके लिए भी हम कोशिश करेंगे बनाने की। फिलहाल आप अपने उपन्यासों को, उपन्यास को जब पढ़ेंगे तो उसमें आपको कथन मिल जाएंगे। तो ये था दोस्तों आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।